Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो प्यारे दोस्तों, चल रही है class maths class twelfth determinant, जिसमें हम कॉम्पिटिटिव सेक्शन भी यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, और जिसके लिए हमारे पास जो बेस्ट बुक है exampler प्रॉब्लम, उसका हम फुल सॉल्यूशंस यहाँ पर देख रहे हैं हर एक चैप्टर का, और उसमें अभी हम determinant के true false type question discuss करेंगे। तो आइए पेन एंड कॉपी लेके रेडी हो जाइए और हम करने जा रहे हैं true false सेक्शन। तो true false सेक्शन यहाँ से ही जैसा कि आप देख रहे हैं स्टार्ट हो चुका है। ओके, तो आइए अब डिस्कस करेंगे one by one true false question को। ओके, जैसे कि पहला क्वेश्चन दिया 48 a to the power a की पावर थ्री का पावर माइनस वन जो है, एंड सॉरी क्वेश्चन 48 है, 48 इसमें मिक्स नहीं है। So a to the power three की power minus one equal to A inverse की पावर थ्री, क्या ये ट्रू है? बिल्कुल सही है। कल मैंने बताया था कि ए की पावर एन का इनवर्स जो होता है वो ए की पावर इनवर्स ए इनवर्स की पावर एन के इक्वल होता है, तो यहाँ पे वही आइडेंटिटी लग रही है। Okay, provided determinant A zero के इक्वल ना हो तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। For all natural number, okay याद रखिएगा, for all natural number a to the power n की power minus one this equals to a to the power minus one की पावर एन। बहुत काम की आइडेंटिटी है, कई बार बताई भी है, इसको याद रखिए। चलिए अगला देखिए, कह रहा कि क्या a one upon A A का whole inverse equals to one by A A inverse, okay this is equal और not, okay where A is a real number. हाँ भाई साहब, क्या कह दी, रियल नंबर कह करके इसने बैंड बजा दी इस क्वेश्चन की। And A is a square matrix. भाई ए का ठीक है, बट आपने ए रियल नंबर कर दिया, और ए जो है, ए अगर जीरो हो जाएगा, रियल नंबर में जीरो भी आता है तो बात बिगड़ जाएगी। ओके, क्योंकि आंसर कितना आ जाएगा, इन्फिनिटी आ जाएगा। ओके ठीक है ना, आंसर कितना आ जाएगा, इन्फिनिटी। तो मैं कहता हूँ सब कुछ ले लो, ए को जीरो के इक्वल मत लो। तो इसलिए रियल नंबर के लिए, स्टेटमेंट के लिए ये क्वेश्चन आंसर फॉल्स होगा, जैसा कि यहाँ दिया है फॉल्स है। बट यदि आप बात करते कि non zero number, scalar number, okay non zero scalar, तो बात सही होती है आपकी। ओके, तो आपकी बात क्या होती, सही होती। जैसे यहाँ पर इन लोगों ने दिखाया है, कुछ ऐसा मल्टीप्लाई करके दिखा दिया है। इन्होंने क्या ले लिया, एक नंबर ले लिया ए ए और दूसरा नंबर इसका इनवर्स यानी ए ए का होल इनवर्स यानी one upon A into inverse, इसको मल्टीप्लाई कर दिया। ओके, तो स्केलर्स तो बाहर आ जाएँगे और आंसर कितना आ गया, आई। मतलब ये एक दूसरे का क्या है, इन्वर्ट इनवर्स है। मगर कब, मगर कब, जबकि A is non zero. Okay, so small a capital A is the inverse of one upon A into A inverse और A A inverse, okay is equal to one upon A inverse where A is a non zero scalar. Okay, कह रहा है कि इस स्टेटमेंट में एक रियल नंबर है, so we can conclude that above statement is false. तो देखिए कितनी छोटी सी बात है, बट इसमें ए स्मॉल ए को रियल नंबर लेकर के कह दिया, मतलब ऐसा क्वेश्चन आपको बिल्कुल धोखा दे सकता है। तो चौकन्ने रहिएगा पेपर देते समय, ठीक है ना, आपको यहाँ पे बहुत एक्टिव रहना, बहुत चौकन्ना रहना है। सो, मैं इस क्वेश्चन को कहूँगा कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके, एंड पर्टिकुलरली ऐसे क्वेश्चंस आने चाहिए। चलिए अगला देखिए, A inverse is determinant of A inverse is not equal to A determinant A का इनवर्स। कह रहा है कि determinant ए इनवर्स जो है, ए इनवर्स का आप determinant ले लो और वो ए का determinant का इनवर्स के इक्वल नहीं होता है। ओके, बिल्कुल फॉल्स है भाई। कल ही मैंने बताया था कि चाहे आप ए इनवर्स का determinant ले लो या determinant ए का लेके इनवर्स ले लो, दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल इक्वल है, क्योंकि वैसे भी आप देख लो A inverse this is equals to होता है I upon A. Okay, I upon A. अगर आप इसका determinant ले रहे हो तो इधर भी ले लो ना, क्या दिक्कत है। और यदि देखोगे तो ए इनवर्स का determinant, आई का determinant कितना हो जाएगा ए, और ये हो जाएगा determinant ए। सो फाइनली ये क्या बन गया, this is equals to determinant A का इनवर्स ही तो बन गया ना। मतलब ये कह रहा not equal to, no no भाई बिल्कुल गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, फॉल्स है ये। चलो मजे की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं 51। बढ़िया क्वेश्चन आता है, मतलब बिल्कुल आप इजी क्वेश्चन देख लो ना, मतलब बिल्कुल brand C U E T type का क्वेश्चन, बिल्कुल सी यू ई टी में एकदम ईजी क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, देखो ए और बी मैट्राइसेस है, ऑर्डर थ्री है, ए दिया है फाइव, बी दिया है थ्री, कह रहा है three A B equal to कह रहा है इतना चार सौ पाँच होता है। तो सबसे पहले थ्री का ऑर्डर है, तो थ्री ए बी थ्री तो कांस्टेंट है ना, तो कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, कितनी पावर लेकर के जो ऑर्डर है थ्री पावर है, और फिर इसके बाद आप ए को अलग ब्रेक कर दो, बी को अलग ब्रेक कर दो, क्यों, क्योंकि determinant का प्रॉपर्टी होता है ना, determinant A determinant B, break हो जाता है ये। ओके, तो कितना हो गया ये twenty seven, determinant A determinant B, twenty seven multiply by five multiply by three, solve कर दो, कितना आ गया चार सौ पाँच आ गया। ओके डन, ऐसा करेंगे। चलिए फिफ्टी टू क्वेश्चन देखते हैं। If the value of the third order determinant is twelve, then the value of the determinant formed by the replacing each element by its cofactor will be. भाई साहब बहुत मस्त चीज पूछी है इसने। कह रहा है कि अगर कोई थर्ड ऑर्डर जो है, अगर थर्ड ऑर्डर जो है आ, कोई कोई थर्ड ऑर्डर का determinant है, मान लो कोई आपके पास बड़ा सा determinant था, इसका वैल्यू कितनी थी, ट्वेल्व थी। अब कह रहा है कि अगर आपने हर वैल्यू को रिप्लेस कर दिया है किससे, इसके कोफैक्टर से, यार कोफैक्टर से रिप्लेस करने पर क्या बनता है, एडजॉइंट ए बनता है। तो अगर आपके पास कोई determinant ए था तो determinant ए का जो भी रहा होगा भाई सब ठीक रहा होगा। ओके, और determinant ए दिया है ट्वेल्व रहा है, अगर आपने इसको एडजॉइंट मतलब हर जगह कोफैक्टर रख दिए तो क्या बन जाएगा, एडजॉइंट बन जाएगा ना, क्योंकि कोफैक्टर से रिप्लेस करने पर कौन सा मैट्रिक्स बनता है, एडजॉइंट बनता है। ओके, और एडजॉइंट ए का determinant कितना होता है, determinant ए की पावर एन माइनस वन होता है, determinant ए की पावर एन माइनस वन। तो आज सॉल्व कर देते हैं। तो determinant ए है यानी कितना है, ट्वेल्व है, और ट्वेल्व की power n minus one, order कितनी है थ्री, और थ्री माइनस वन है ना, थ्री माइनस वन बोले तो ट्वेल्व की पावर टू यानी कि one hundred forty four, one hundred forty four. Okay, so ये भी मैं कहूँगा कि आपका जो ये एनडीए लेवल का क्वेश्चन है, एनडीए एंड सीयूईटी दोनों को कवर करेगा ये। करिए, बढ़िया क्वेश्चन, मजा आ गया करके। चलो भाई साहब आगे के क्वेश्चन करते हैं, मस्त क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 53 ये देखिए, मैं बोलूँगा ऐसा क्वेश्चन एपी एपी मिक्स हो जाए, मल्टीपल कंसेप्ट क्वेश्चन, मतलब ये क्या है, एनडीए लेवल का क्वेश्चन है। तो आपके पास क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है, x plus one, x plus two, x plus a, x plus two, ये ये ये, ओके, ये कह रहा है इक्वल टू जीरो है, okay, where A B C R N, मतलब कुल मिला के इसकी वैल्यू आपको कितनी दे दी, जीरो दे दी। अब कह रहा है कि शो करो जहां ए बी सी जो है ए पी में है। दूसरे तरीके से ये समझ सकते हो कि अगर A B C A P में है, दूसरे तरीके से अगर A B C A P में है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो मल्टीपल दो कंसेप्ट है, या तो यहाँ से चल के आप ए बी सी को ए पी में प्रूफ कर दो, ए पी मतलब समांतर श्रेणी हिंदी में, ओके, या आप अगर आप इसको चल के ए बी सी को ए पी में प्रूफ कर दो, या ए बी सी को ए पी में ले लो, तो आपके पास क्या है, इसको जीरो लेके आओ। तो चलो ए बी सी को ए पी में लेके चलते हैं। तो अगर ए बी सी ए पी में है, ए बी सी जो है अगर ए पी में है तो बोले तो कितना हो गया, two B equal to A plus C हो गया। टू बी इक्वल टू कितना, ए प्लस सी, ठीक है, two B equal to A plus C, इसका वैल्यू कितना हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। अब two B equal to A plus C है, अच्छी बात है। अब ये सोचो कि हम इसको यूज़ कैसे करें, हम इसको यूज़ कैसे करें। देखो अगर आप इसको और इसको जोड़ देते हो, इसको और इसको जोड़ देते हो, कहीं ना कहीं ए प्लस सी का चांस बन जाएगा। तो हमें यहाँ पर आइडेंटिटी लगाते हैं R one tends to R one plus R three, है ना। तो R one tends to R one plus R three ये बन गया। क्यों? क्योंकि दर्शन करना है ना भाई ए प्लस सी के, तो ए प्लस सी कितना हो जाएगा, टू बी हो जाएगा। तो यहाँ पे टू एक्स प्लस बी ऐसा कुछ हो गया। अब देखो मजे की बात, यहाँ से टू कॉमन आ रहा है और टू कॉमन लेने के बाद आपके पास में जो ये पहला वाला रो है और जो दूसरा वाला रो है आर वन आर टू क्या हो जाएगा, आइडेंटिकल हो जाएंगे। तो आंसर कितना आ गया, जीरो। और यही प्रूफ करना था। तो मस्त क्वेश्चन है, एकदम बढ़िया एनडीए लेवल का क्वेश्चन है, है ना। अच्छे से करिए आप लोग, ऐसे क्वेश्चन बहुत प्रैक्टिस करना चाहिए, मज़ा आता है करने में। चलो अगला क्वेश्चन कह रहा है एडजॉइंट ए इक्वल टू ए का square where A is a square matrix. लो भाई साहब, सीधी बात है, मैंने आपको पढ़ा रखा है कि एडजॉइंट ए का DETERMINANT कितना होता है, DETERMINANT ए की पावर एन माइनस वन होता है। और जब ये आपने यहाँ पे ऑर्डर सेकेंड ही रखी तो सेकेंड माइनस वन कितना आएगा, ए ही तो आएगा, DETERMINANT ए आएगा। और आपने क्या कह रखा है, ए स्क्वायर, बिल्कुल FALSE है, करेक्ट आंसर है FALSE। ओके, ये फॉर्मूले हैं, बात बात पे फॉर्मूले लग रहे हैं, बहुत कंसेप्ट अच्छे बन रहे हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखिए भाई साहब, अगला क्वेश्चन है sine A sine B sine C cos A cos B cos A cos A cos A, okay, and sine A sine B sine C plus cos A. तो ये आपके पास DETERMINANT है, मोर बेटर होगा इसको आप कितने पार्ट में, आप इसको दो पार्ट में तोड़ दो, एक बार साइन ए की बारात ले लो, एक बार कॉस बी की बारात ले लो। तो भाई कॉस बी वाली तो आंख से दिख रही है, ये दोनों आइडेंटिकल हो जाएंगे, जीरो हो जाएगा, साइन ए वाला भी जीरो हो जाएगा, है ना। तो आंसर इसका कितना आना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अब देखिए कैसे किया है, ये देखिए sine A sine B sine C यहाँ पे, sine A sine B sine C यहाँ पे है, तो कॉमन ले लेंगे आप, ओके कॉमन ले लेंगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, जैसे ही आपने मतलब कॉमन ले लोगे sine A sine B sine C और sine A sine B sine C. एक मिनट, कॉमन आएगा कैसे भाई साहब, पहले तो ये सोचो क्या कॉमन आएगा, दो रो आइडेंटिकल हैं, हाँ ठीक है कोई बात नहीं, आ जाएगा बिल्कुल। तो दो, दो कॉलम आइडेंटिकल है और अपन ने पढ़ा है कि अगर दो कॉलम आइडेंटिकल होते हैं तो आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो पहला वाला जीरो हो गया, ठीक है ना। कॉमन नहीं लेना है, एक्चुअली आइडेंटिकल रो का कंसेप्ट लगेगा, या चाहो तो आप क्या लगा दो यहाँ पे कि C one tends to C one minus C three, तो जीरो दिख जाएगा। अब यहाँ देखो यहाँ पे कॉस ए कॉमन आ रहा है, यहाँ पे कॉस बी कॉमन आ रहा है, कॉस ए पूरे से, तो वन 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 बन जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका भी जीरो आ जाएगा। कुल मिलाकर के टोटल आंसर कितना, इक्वल टू जीरो। तो ट्रू है, बहुत मस्त क्वेश्चन है, ये भी क्या है, ट्रू है। ओके, तो ये सी यू ई टी लेवल का क्वेश्चन है, है ना। चलिए अगला देखते हैं। अगला है कि if the determinant this splits in exactly k determinant of order three, each element which contain only one term, then the value of k is eight. Okay, कह रहा है इफ दिस determinant, कह रहा है कि ये जो determinant है एग्जैक्टली के determinant, इसको के determinant में तोड़ा गया है। Okay, of order three, each element of which contain only one term, each element of which contain only one term, मतलब कि इसको ऐसे आपने तोड़ा है कि हर एलिमेंट जो है एक टर्म कंटेन करता है, तो आपको बताना है। मतलब कुल मिला के मालूम है क्या बोल रहा है, कह रहा है मस्त क्वेश्चन यार, पहली चीज़ तो मैं बोलूँगा बढ़िया क्वेश्चन एकदम, है ना। तो मतलब ये क्वेश्चन मैं कहूँगा एनडीए और उससे भी अबव लेवल के एग्जाम में आ सकता है। मज़ेदार क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है, दिमाग चलाना है, पेन नहीं चलाना, दिमाग चलाना है। और जहाँ पर दिमाग चलाना है ना तो समझ जाओ कि भाई साहब वो एग्ज़ाम अच्छा है, बहुत प्यारा एग्ज़ाम है। ऐसे क्वेश्चन जहाँ दिमाग चलाने। ये क्या कह रहा है मालूम, इसका कहना है कि आपने इसको सिंगल सिंगल एलिमेंट के determinant में तोड़ दिया है, सिंगल सिंगल एलिमेंट के determinant में तोड़ दिया है, और कह रहा है कि उस समय और कितने determinant टूटे हैं, के determinant टूटे। अब कह रहा है कि यहाँ पर के की वैल्यू एट के इक्वल है। बताओ सही है कि गलत है, बस थोड़ी सी मेहनत करनी है। अब देखो क्या करना है तुमको, सबसे पहले x plus A P plus U L plus F है, तो ये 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 इसको सबसे पहले तोड़ दो, क्योंकि आपको पता टूटता एक टाइम में एक ही है, तो आपने ये अलग अलग तोड़ लिया। ओके, फिर इसको फिक्स कर दो, स्प्लिटिंग फर्स्ट रो ये हो गया, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या करना है, अब इसके बाद जो है ये वाली चीज़ को तोड़ लो, तो ये वाली चीज़ को तोड़ोगे तो देखो कैसे, ये इसमें क्योंकि y प्लस बी है ना, तो y के साथ गया और एक b के साथ गया, ये हो गया। ओके, एंड then इसके बाद फिर z प्लस सी वाले को तोड़ लो, तो z प्लस सी वाले को तोड़ोगे देखो लास्ट में तो कितना हो जाएगा अपने पास में, लास्ट में जो है ये लास्ट में z प्लस सी वाले को तोड़ दिया है, सेकेंड रो हो गया है। ओके एक सेकेंड, देखो क्या क्या किया इसमें, हाँ एक एक एलिमेंट इसमें हो चुके हैं, ठीक है ना, एक एक एलिमेंट इसमें हो चुके हैं, और X P L U A U F, ठीक है, फिर उसके बाद सेकेंड रो तोड़ दिया है, हाँ ओके। देखो तो यहाँ पर अपन ने क्या कर दिया, मतलब पहले को और सेकंड को तोड़ दिया, अब बची क्या थर्ड, अब बची क्या थर्ड। अब देखो थर्ड में एक इसका बनेगा, एक इसका बनेगा, और एक इसका बनेगा, एक इसका बनेगा, <clears throat> तो टोटल कितने बन गए, आठ बन गए। तो ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। एक बार फिर से बता देता हूँ, देखो सबसे पहले क्या किया, पहले इन लोगों ने इसको तोड़ा फर्स्ट वाले को, तो फर्स्ट में कितने निकल करके आए, दो दो निकल करके आए, ये देखो एक और एक दो।
ओके, अब एक और एक दो में, अब इसको देखो, ये कितने छोड़ेगा, ये भी अपने दो छोड़ेगा और ये भी अपने दो छोड़ेगा। ओके, तो कितने हो गए चार। अब चार के बाद जो है चार में देखो कौन कौन बैठा हुआ है, एक ये वाला बैठा हुआ है, दूसरा ये वाला बैठा है, तीसरा ये वाला बैठा है, चौथा ये वाला बैठा है, और हर कोई अपने दो दो छोड़ेंगे। मतलब पहला भी दो छोड़ेगा, दूसरा भी दो छोड़ेगा, तीसरा भी दो छोड़ेगा, चौथा भी दो छोड़ेगा। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा, मतलब एक चार छोड़ रहा है तो दूसरा कितना छोड़ेगा, चार दूने आठ, तो आंसर कितना हो जाएगा इसका एट। ओके, इसका आंसर कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। अब मैं आपको मेथड इसकी बता दूं, इसकी एक ट्रिक बन सकती है, है ना। इसकी ट्रिक जो मेरे को लग रही है वो मैं बता देता हूँ। सिंगल सिंगल एलिमेंट के जो डिटर्मिनेंट बनेंगे, सब में रो रो में या कॉलम में एलिमेंट देख लो, दो दो है ना, सभी में होने चाहिए, अकेले नहीं। ओके, दो दो है ना, तो अगर आपके पास में हर कॉलम में दो दो एलिमेंट है, हर कॉलम में जो है दो दो एलिमेंट है, तो आंसर होगा two into two into two into two into two, answer कितना हो गया, एट हो गया। अगर आपके पास तीन तीन एलिमेंट होते तो three into three into three कितना होता, ट्वेंटी सेवन। मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट की आपको पावर कर देनी है, वही आपका आंसर आ जाएगा। चलो बढ़िया था ये क्वेश्चन, कुछ नई चीज़ सीखने को मिली है ना आप लोगों को। तो ये इस टाइप का क्वेश्चन एनडी वगैरह एग्जाम में आता है, इसको तैयार करके रखो। चलो आ जाओ भाई 57 नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं। क्या कह रहा है, डेल्टा इसकी वैल्यू जो 16 दी गई है और डेल्टा वन की वैल्यू फलाना है 32 बोल रहा है। ओके भाई साहब, तो इसकी वैल्यू जो है 32 बोल रहा है, कह रहा है कि सही है कि गलत है बताओ। ठीक है, एक तरीका ये देखो, आप पी क्यू एक्स की वैल्यू कुछ भी लेके कर लो और इसको सॉल्व कर लो, है ना। एक तरीका तो ये है कि आपने जो क्या क्या वेरिएबल है, पी पी के बहुत सारे वेरिएबल हैं, तो आपको वैल्यू माननी पड़ेगी, थोड़ा सा आपको दिक्कत भी होगी, है ना। तो आपको बहुत सारी वैल्यूज़ मान के इसको सॉल्व करना पड़ेगा 16, फिर इसके बाद वही वैल्यूज़ इसमें रख के देखना पड़ेगा तो इसका डबल हो रहा है। दूसरा तरीका क्या है, देखो ये पी प्लस एक्स है, ए प्लस एक्स है, क्यू प्लस पी है, या तो इसको इस फॉर्म में ले जाओ या इसको इस फॉर्म में ले आओ, ये ऐसे इस फॉर्म में ले आओ, एक तरीका ये भी हो सकता है, है ना। तो इसको इस फॉर्म में भी ला सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ से यहाँ चले जाओ या यहाँ से वापस चले जाओ, ये भी हो सकता है। तो अगर आपके पास ये 32 है तो 32 है तो ये शो कर देना कि ये 16 के इक्वल है, ऐसा भी कर सकते हो। मतलब कि लेफ्ट टू राइट चले जाओ या राइट टू लेफ्ट, कुछ भी शो करना है। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास क्या है, डेल्टा है और हमारे पास डेल्टा वन है। हमारे पास डेल्टा दिया कितना 16 और डेल्टा वन हमारे पास कितना दिया 32। तो मैं क्या करता हूँ, मैं सॉल्व करता हूँ इसको। हम इसको सॉल्व करते हैं तो हम क्या करते हैं भाई, इसमें हम p प्लस एक्स है टू और यहाँ पे p प्लस एक्स है, a प्लस एक्स है और a प्लस पी है। ओके, यदि मैं तीनों को ऐड कर दूं तो two p plus two x plus two, two p plus two x plus two a हो जाएगा यहाँ पे। तो मैंने क्या किया कि मैंने c one plus c two plus c three करके ऐड कर दिया <clears throat> तो two p plus two x plus two a हो गया, ये हो गया। ओके, देन यहाँ से टू कॉमन ले लिया मैंने, टू कॉमन ले लिया तो ये बनेगा मेरे पास p plus x plus a. अब देखो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, यहाँ से आप माइनस करो, सी वन में से आपने क्या माइनस किया, सी वन में से सी टू माइनस किया तो ए प्लस एक्स कैंसिल हो जाएगा, बचेगा पी क्यू आर ओके और सी टू में से अगर आप सी थ्री माइनस कर दोगे तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा। सॉरी सी टू में से सी थ्री माइनस करना है तो सी टू अपने पास में <clears throat> सी टू और minus C three C two tends to C two minus C three ठीक है ना? तो C two A plus X है और सी थ्री कितना है? ए प्लस पी तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो रही है? रुक जाओ रुक जाओ, एक सेकंड, रुको, एक सेकंड। हाँ सबसे पहला वाला तो कितना अपने पास में, आपने क्या किया आपने? आपने यहाँ पे यहाँ पे आपने P plus X plus A है तो इसमें से आपने सी वन में से सी टू माइनस कर दिया। ठीक है भाई साहब C one tends to C one minus C two और C one minus C two आपने कर दिया तो A plus X B plus Y C plus Z है, और इसमें से क्या माइनस कर दिया आपने? यहाँ पर आपने <clears throat> यहाँ पर आपने सी वन में से सी टू यानी कि P plus Q P plus X plus A में से ए प्लस एक्स माइनस कर दिया तो पी क्यू आर बच गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत यहाँ से आ रही है कि अब इसके बाद कैसा किया जाए। अच्छा इसमें से इसको माइनस कर दिया तो एक्स माइनस पी हो गया, ठीक है, फिर वाई माइनस क्यू हो गया, हाँ ठीक है, तो C two tends to C two minus C three कर दिया, ये हो गया। और लास्ट वाला नंबर है it is बना रहा, ठीक है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब आपने क्या किया है, अब आपके पास ये दो इस तरीके से बन चुके हैं, तो अब आप इसको वही तरीका जो है आपको एक्सपेंड करने का, आप उस तरीके से एक्सपेंड कर लो, मतलब ब्रेक करने का। और एक चीज़ और हो सकती है, एक चीज़ और क्या हो सकती है कि आप जो है इसमें इसको ऐड कर दें। मैं कहता हूँ कि C two tends to C two plus C one कर दो। अगर आप C two tends to C two plus C one करते हो तो आपके पास ये सीन आ जाएगा, टू टाइम्स डिटर्मिनेंट, ओके, क्या आ जाएगा पी क्यू आर, फिर इसके बाद में यहाँ पे कितना एक्स माइनस पी में से पी कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे बचेगा एक्स वाई जेड, और यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा A plus P B plus Q okay and C plus R, ये बच जाएगा। तो अब आप यहाँ से जो है इसको दो पार्ट में भी ब्रेक कर सकते हो, आप इसको दो पार्ट में क्या कर सकते हो, ब्रेक कर सकते हो। तो टू टाइम्स देखो यहाँ पे टू टाइम्स है पी क्यू आर, ठीक है, पी क्यू आर रहने दो, एक्स वाई जेड रहने दो, और यहाँ पे क्या है ए बी सी, ठीक है, पहला पार्ट हो गया, प्लस आपके पास में क्या है पी क्यू आर, इधर पे है क्या एक्स वाई जेड, और इधर पे फिर से कितना पी क्यू आर। अब देखो ये चीज़ तो जीरो हो गई ना, क्योंकि दो कॉलम आइडेंटिकल हो गए, तो बचा केवल कितना, इतना बच गया आपके पास P Q R X Y Z A B C. अब आपके पास P Q R X Y Z और ए बी सी की वैल्यू कितनी है, P Q R X Y Z और ए बी सी, ओके। तो इसकी वैल्यू पी क्यू आर को इधर लाना है, मतलब दो बार आपने इसको रो को इधर उधर किया है, तो दो बार जब आप करते हो तो माइनस माइनस दो बार प्लस हो जाएगा, तो answer two multiply by sixteen, answer कितना आएगा इसका थर्टी टू।
तो बिल्कुल सही है, यहाँ पर इन लोगों ने ऐसे कर लिया है। ओके, तो correct answer two multiply by sixteen equal to thirty two, तो ये बिल्कुल सही था, ये बहुत ही सही क्वेश्चन है। ओके, तो ये जो क्वेश्चन है इस टाइप का जो है, ये जो क्वेश्चन है बढ़िया एग्जामिनेशन यानी जेई लेवल का, मेंस लेवल का क्वेश्चन है। ओके, <clears throat> तो है ना, ठीक है ना, तो बहुत सारा काम आपको यहाँ पर आपके माइंड में करना है और बाकी solution कैसा आप देख लीजिए एक बार, इसको मैंने पूरा बता ही दिया है। I hope थोड़ा सा प्रैक्टिस करो, आपसे बनेगा, ज़रूर बनेगा। ठीक है, क्वेश्चन जब नए नए होते हैं तो थोड़ा बिट लेस कॉन्फिडेंट होते हैं, मगर धीरे धीरे प्रैक्टिस आ जाती है तो उसी क्वेश्चन को जो आप फील करते थे वो फिर अच्छा हो जाता है। चलिए अगला देखिए, the maximum value of this function, ये आपको मैक्सिमम वैल्यू पूछी गई इस फंक्शन की, कैसे करोगे भाई सब, जीरो बनाओ और क्या बेस्ट है। तो R two tends to R two minus R one, R three tends to R three minus R one, solve कर दिया और सॉल्व करने के बाद कितना आ गया, one upon two sine two theta. तो मैक्सिमम वैल्यू पूछी तो साइन टू थीटा की मैक्सिमम वैल्यू तब होगी जब साइन टू थीटा मैक्सिमम होगा। साइन टू थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कब होती है, वन होती है। So one upon two multiply by one, answer कितना हो गया, वन बाई टू। तो ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और ईजी क्वेश्चन बोले तो सी यू ई टी लेवल का क्वेश्चन है ना। यस, चलिए तो यहाँ पर हमारा जो है TRUE FALSE का सेक्शन जो है ख़त्म हो गया है। TRUE FALSE हमने पूरे आपको करा दिए हैं और अब जो है इसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस और बचे हुए मिसलेनियस टाइप के इस वर्कशीट में, तो वो भी क्वेश्चन आप लोग करेंगे मेरे साथ। मिलते हैं थोड़ी देर में, धन्यवाद।